नमस्कार दोस्तों स्वागर है आप सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि केसे आप अपने रेटमी नौट 7S पर इंकामिंग कॉल ब्लेक स्क्रीन प्रॉब्लेम को सॉल्फ केसे कर सकते हैं तो दोस्तों य यहाँ पर इंकामिंग कॉल पिक करने का ओपशन दिखाई देना चाहिए या तो फिर कट करने का ओपशन दिखाई देना चाहिए ठीक है तो उसके जगे पर दोस्तों क्या शो करते हैं ब्लेक स्क्रीन शो करते हैं और दोस्तों नहीं आप उसको पिक कर पाते हैं और नहीं क कट कर पाते हैं तो इस तरह का इश्यू हो रहा है तो अभी दूस्तों यहाँ पर देखेगा अगर आपको भी इंकमिंग कॉल पे ब्लेक स्क्रीन का इश्यू हो रहा है तो आप इस वीडियो को पूरा जरू डेख लेना मैं आपको सॉलुशन बताऊंगा सॉलुशन को फॉलो तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं इसका सॉलुशन सबसे पहले तो दोस्तों आप जो है अपने फॉन को फास्ट बूट कर लिजिए ठीक है अगर इस तरह का कोई भी इश्यू हो रहा है पार बटन को हॉल करके रखिए ठीक है डबाया और दोस तो उसको प्रेस करके राखिए कम सी कम 40 सिगेंड के लिए आपके फोन जो है ऑटोमेटिक बंद होके ओन हो जाएगा ठीक है तो इससे आपको एक फ्रेश रिस्टार्ट मिल जागा तो पहले तो आप एक बार रिस्टार्ट करके देखिए अगर रिस्टार्ट से काम बन जा उसके बाद दोस्तों स्क्रॉल डाउन करिए यहाँ पर जाए एपस पर और उसके बाद मेनेच एप मेनेच एप पर जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है फोन सर्वेस को ओन कर लेना है फोर्स तॉप करके ओके करना है और क्लियर देटा पर क्लिक करके क्ल और आपको system launcher दिखाई दे रहा है उसमें क्लिक करना है इसको भी force stop करके okay करना है clear data पर click करके clear all data करके okay कर देना है उसके बाद यहाँ पर permissions होगा सारे permissions allow कीजिए ठीक है सारे permissions आपको अंदर पर जा जाके allow करना होगा तो जिटने वे permission से पुरा allow कर दिजिए थोड़ा सा time आया पर आपको डेना होगा उसके बाद device को restart करें और देखें आपका incoming call black screen problem solve हो चुका होगा ठीक है तो इस प्रकार से दोस्तों आप जो है यहाँ पर problem को solve कर सकते है black screen का जो आपके incoming call पर आ रहा है ठीक है तो यह होगा दोस्तों आपके लिए solution मान दीजिए दोस्तों by any chance अगर आपको दुवारा से problem आता है टोफिक क्या करें तो जाइए दोस्तों आपने mobile के setting पर आ कर देरा होगा update का option ठीक about phone के अंदर पर तो आपको software update कर लेना है software update करने से दोस्तों यहाँ पर आपका इस तरह का issue जो रहते हैं वह fix हो जाते हैं ठीक है तो यह simple solution आप follow करके देखे पूरा solution आपको करना है इसके बार आपका जो भी issue है वह fix हो जाएगा और दोस्तों अगर आपकी device पर कोई भी bad application से तो आप उनको uninstall करें क्योंकि bad application जो होते हैं वह आपकी device के लिए harmful होते हैं ठीक है device को damage कर देते तो उनको uninstall करें सारी साथ दोस्तों आप factory data reset के लिए भी जा सकते हैं तो यह सब solution करने के बाद तो दोस्तों आपका जो black screen का issue है वह 100% solve हो जाएगा ठीक है तो आज के इस वीडियो पर बस इतने वीडियो आचा लगा तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं इसके related पर अगर आपको कोई भी issue कोई भी problem है तो आप हमें comment section पर comment कर सकते हैं thanks for watching